नमस्कार, मैं हूं अमित वर्मा और आज हम डिस्कस करेंगे झारखंड gk पार्ट टू, JSSC और jpsc. ये दोनों एग्जाम में यहाँ से बहुत सारे सवाल पूछते हैं और स्कोरिंग सब्जेक्ट है। झारखंड gk जो है स्कोरिंग सब्जेक्ट है। अगर आप अच्छे नंबर लाते हो, अच्छे से पढ़ते हो तो आप अच्छे नंबर ला सकते हो। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ का सबसे पहला प्रश्न है कि नमक सत्याग्रह आंदोलन के तहत गिरफ्तार होने वाली झारखंड की तीसरी महिला का नाम क्या है? श्रीमती मीरा देवी, सरस्वती देवी, साधना देवी या फिर महादेवी केजरीवाल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा श्रीमती मीरा देवी। 1930 ईस्वी में इन्हें गिरफ्तार किया गया था गिरिडीह जिला से। बाल पहाड़ी डैम कहाँ पर स्थित है? तो गिरिडीह, गिरिडीह जिला में, बराकर नदी के किनारे। पारसनाथ पहाड़ कहाँ पे है? तो गिरिडीह जिला में। इसके बाद अगर हम प्रथम महिला का नाम पूछे जो नमक सत्याग्रह आंदोलन के वक्त गिरफ्तार किया गया था तो सरस्वती दे-, सरस्वती देवी थी और सेकेंड में साधना देवी थी। ये दोनों को 1930 ईस्वी में हजारीबाग से गिरफ्तार किया गया था। अगर हम बात करें महादेवी केजरीवाल के बारे में तो 1941 ईस्वी में दुमका जिला से जो नमक सत्याग्रह आंदोलन जो चलाया जा रहा था इन्हीं के द्वारा चलाया जाता था, महादेवी केजरीवाल के द्वारा चलाया जा रहा था। चलिए आगे बा-, बात करते हैं। सेकेंड सवाल है, कौलेश्वरी मंदिर झारखंड राज्य के किस जिला में स्थित है? चतरा में, हजारीबाग, लातेहार या फिर गिरिडीह। आप लोग सुने होंगे एक नाम कोल्हुआ पहाड़। ये जो कोल्हुआ पहाड़ है चतरा में स्थित है और इसी पहाड़ पर कौलेश्वरी मंदिर भी स्थित है। चतरा में एक और मंदिर है भ-, माँ भद्रकाली मंदिर। इसके बाद अगर हम बात करें कोल्हुआ पहाड़ जो है यहाँ पर जैन धर्म, इसके बाद हो गया आपका, आ, बौद्ध धर्म और हिंदू, ये तीनों धर्म के लिए एक बहुत ही अच्छा पर्यटन स्थल भी है कोल्हुआ पहाड़। और यहीं पर जो है आपका जैन, जैन धर्म के प्रथम तीर्थकर जो थे ऋषभदेव और पार्श्वनाथ, इनकी प्रतिमा यहीं पर इसी पहाड़ पर स्थित है। चलिए आगे हम डिस्कस करते हैं। दूसरा सवाल क्या है कि सोहराय और कोहबर एक प्रकार का है, चित्रकला, नृत्य, गीत या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप लोग सब जानते होंगे Jharkhand current affairs से रिलेटेड एक क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर ये हो जाएगा चित्रकला। यानी हाल ही फिलहाल झारखंड का पहला जीआई टैग जो है इसी को मिला है, सोहराय और कोहबर को। ये जो सोहबा-, सोहराय और कोहबर जो है ये मानव सभ्यता के विकास को दर्शाता है। अच्छा, एक चीज़ और यहाँ पे याद रखिएगा कि सोहराय और कोहबर इसको जीआई टैग दिलाने के लिए प्रथम प्रयास कि-, किसके द्वारा किया गया था? तो उसका नाम है रविशंकर शुक्ला।
रविशंकर शुक्ला ने 2017 ईस्वी में, ये जो है आपका हजारीबाग के उपायुक्त थे, जो 2017 ईस्वी में आपका इन्हें जीआई टैग दिलाने के लिए सबसे प्रथम प्रयास किया गया था रविशंकर शुक्ला के द्वारा। चलिए आगे हम बात करते हैं। स्टडी मटेरियल आप ले सकते हैं, पीडीएफ प्लस टेस्ट वगैरह होते हैं। सीजल का हम तो दे ही रहे हैं, बाकी 7th jpsc का 1 सितंबर से स्टार्ट करने वाले हैं, आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं या तो फिर कॉल कर सकते हैं। चलिए देखते हैं सवाल जो है, सप्ताह भर तक मनाए जाने वाले पर्व का नाम बताएं। पर्व त्यौहार से सवाल है, हर एग्जाम में 1 से 2 सवाल पूछे जाते हैं, चाहे jssc हो या फिर jpsc. तो सप्ताह भर तक मनाए जाने वाले पर्व त्यौहार का नाम बताएं जो पालतू जानवर से संबंधित है। अगर आप एक्साइज या स्पेशल ब्रांच का एग्जाम दिए होंगे जो jssc के द्वारा ली गई थी, तो वहाँ पे ये सवाल पूछा गया था। इसका राइट आंसर है वंदना। देखिए वंदना जो है आपका कार्तिक अमावस्या के दिन मनाया जाता है। सेंद्रा जो है इसका अर्थ होता है शिकार, इसका अर्थ होता है शिकार। सेंद्रा दो तरह के होते हैं, आ, पहला जो है फागुन के महीने में मनाया जाता है, जिसको कहते हैं फागु सेंद्रा, और दूसरा जो होता है आपका वैशाख के टाइम में मनाया जाता है, उसे कहते हैं वैशाख सेंदर। फर्स्ट जो है फागु सेंदर, जिस जो फगुआ महीने में मनाया जाता है। अच्छा, लास्ट हम बात करते हैं तीसरा टूसू पर्व, तो सूर्य पूजा से संबंधित है, सूर्य पूजा से संबंधित है और मकर संक्रांति के दिन मनाया जाता है, मकर संक्रांति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं कि गणतंत्र दिवस पर सिमडेगा जिले में, बहुत ही अच्छे सवाल है, गणतंत्र दिवस पर सिमडेगा जिले में एक सप्ताह के लिए मनाए जाने वाले मेला का नाम बताएं। यहाँ पे मेला पूछा जा रहा है, गांधी मेला, विकास मेला, ए तथा बी दोनों, या फिर बिंदु धाम मेला। तो आपको पता होगा कि बिंदु धाम मेला जो है साहिबगंज में लगता है। ये भी जो है एक सप्ताह के लिए मे, आ, मेला लगता है साहिबगंज में, और चैत महीने चैत महीने के दिन ये मेला लगता है ना। इसका राइट आंसर हो जाएगा ए तथा बी दोनों। गांधी मेला को ही हम लोग विकास मेला भी कहते हैं, गांधी मेला को ही विकास मेला कहते हैं। बुक्स वगैरह पढ़िएगा तो बहुत अच्छे चीज़ लिखे हुए वहाँ पे कि सरकारी और गैर सरकारी विभागों द्वारा प्रदर्शनी लगाई जाती है और इसे ही हम लोग विकास मेला कहते हैं। चलिए आगे डिस्कस करते हैं। निम्नलिखित में से संथाली भाषा साहित्य की एक पत्रिका है। पत्र पत्रिका से भी सवाल आते हैं jssc में, तो यहाँ पे सवाल पूछा गया है कि निम्नलिखित में से संथाली भाषा साहित्य की एक पत्रिका है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा होठ संवाद। आप लोग नाम सुने होंगे डोमन साहू समीर, उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में इन्होंने इस पत्रिका का जो है प्रकाशन किया था। सबसे पहले देवघर से किया, लेकिन बाद में फिर इसे दुमका से किया जा रहा है। एक और पत्रिका है झारखंड का ही है, मैन ऑफ इंडिया, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में शरत चंद्र द्वारा, शरत चंद्र राय इसके द्वारा प्रकाशित किया गया था उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। आ, ये जो है आपका रांची से। नेक्स्ट हम बात करें झारखंड, ये भी एक पत्रिका है उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में ईश्वरी प्रसाद द्वारा, कहाँ से? गुमला जिला से, यहाँ से प्रकाशित किया गया था। याद रखिएगा डोमन साहू समीर के बारे में कब प्रकाशित किया गया था? 1947 में। शुरू में देवघर से किया गया था, लास्ट में दुमका से किया गया। मैन ऑफ इंडिया जो पत्रिका है 1921 में किया गया था शरद चंद्र द्वारा रांची से। और झारखंड जो पत्रिका है 1937 में ईश्वरी प्रसाद द्वारा दुमका जिला से किया गया था। आगे हम बात करते हैं भारत की प्रथम बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना निम्नलिखित में से एक है। बहुत ही अच्छे सवाल है। जब आप बहुउद्देशीय परियोजना पढ़ोगे तो वहाँ पे सारी चीज़ आपको देखने को मिलेंगे, वहीं से एक सवाल लिया गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका दामोदर घाटी परियोजना। इसका डेट अगर पूछेगा तो 1941 बताइएगा। ये जो है आपका झारखंड और वेस्ट बंगाल, ये दोनों की संयुक्त परियोजना है, दोनों राज्य की संयुक्त परियोजना है। अगर हम बात करें स्वर्णरेखा का, तो स्वर्णरेखा जो है तीन, तीन राज्यों का संयुक्त परियोजना है। एक तो आपका हो गया झारखंड, एक हो गया वेस्ट बंगाल और एक हो गया उड़ीसा। इसका डेट अगर आपको पता हो तो 1982 से लेकर 1983 इस वक्त, इसी वक्त इसको स्थापित किया गया था। फिर अगर हम बात करते हैं मयूराक्षी के बारे में, ये जो परियोजना है दो राज्यों के बीच की परियोजना है। पहला है झारखंड और सेकेंड है वेस्ट बंगाल। आपको पता है इसी आ, इसी आ, जो मयूराक्षी परियोजना है दुमका जिला में है और यहीं पर एक है मसानजोर डैम। ये जो मसानजोर डैम जो है कनाडा सरकार की सहायता से बनाया गया है ना। फिर अगर बात करते हैं लास्ट ऑप्शन कोनार सिंचाई, तो आपको पता है ये हजारीबाग में स्थित है।
तो इस तरह से सवाल पूछे जाते हैं दामोदर घाटी के बारे में। फिर देखिए यहाँ पे एक चीज़ और आप लोग जान लीजिए, दामोदर घाटी जो है यहाँ पर, इस पे टोटल जो है दामोदर घाटी परियोजना जो थी टोटल आठ बांध थे। आठ बांध जो है टोटल तीन नदी पे बना था। सबसे पहला जो है दामोदर पर, सेकेंड जो है बराकर नदी पर, और थर्ड जो आपका है बोकारो नदी पर। बराकर नदी जो है यहाँ पर बना था तिलैया डैम, एक हो गया, दूसरा हो गया मैथन और थर्ड हो गया बाल पहाड़ी जो गिरिडीह में स्थित है। मैथन डैम जो है आपका धनबाद में है और तिलैया है जो कोडरमा जिला में स्थित है। बोकारो बोकारो नदी जो है इस पर बना है कोनार, कोनार डैम इसी पर बना हुआ है। अगर हम बात करें बोकारो डैम तो इसी पे बना हुआ है बोकारो नदी पर। इसके बाद अगर हम बात करें दामोदर पर तो दामोदर पर अय्यर बांध है। इसके बाद पंचेत डैम जो धनबाद में है। इसके अलावा बेरमो डैम ये भी आपका बोकारो जिला में है। तो इस तरह से टोटल आठ बांध बनाए गए थे दामोदर घाटी परियोजना के अंतर्गत। एक अवरोधक बांध भी बनाए गए थे। अवरोधक बांध जो है आपका वेस्ट बंगाल दुर्गापुर में स्थित है, जो बनाया गया था। क्योंकि आपको पता भी हमने बताया था कि दामोदर घाटी परियोजना जो है झारखंड और वेस्ट बंगाल की संयुक्त परियोजना है। चलिए आगे हम डिस्कस करते हैं। झारखंड में कांच उद्योग क्षेत्र स्थित है कहाँ पर? रामगढ़, रांची, बोकारो या फिर सिंदरी। इसका राइट आंसर हो जाएगा रामगढ़। रामगढ़ में एक जगह का नाम है भोरकुंडा, है ना, इसी जगह पर आ, कांच उद्योग सबसे ज़्यादा है झारखंड में। एक चीज़ और पूछा जाता है, इंडो आइसो ग्लास फैक्ट्री कहाँ पे स्थित है? इंडो आइसो ग्लास फैक्ट्री ये जो है आपका भरकुंडा में स्थित है, रामगढ़ जिला में। अगर हम रांची की बात करें तो रांची जो है, रांची में एचईसी कारखाना जो है रांची में स्थित है, इसका नाम है हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन, है ना। इसके बाद अगर हम बात करें बोकारो के बारे में तो आर्थन डैम का नाम सुने होंगे आप लोग। आर्थन डैम, डैम का नाम है तेनुघाट, ये बोकारो जिला में स्थित है। सिंदरी की अगर हम बात करें तो रसायन एवं उर्वरक रसायन एवं उर्वरक उद्योग जिसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यानवे ईस्वी में की गई थी, कहाँ पे है? सिंदरी। सिंदरी कहाँ पे है? धनबाद जिला में।
चलिए आगे हम नेक्स्ट प्रश्न करते हैं कि धनबाद स्थित पाटलिपुत्र मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर क्या किया गया है। हाल ही फिलहाल 15 अगस्त के वक्त जो हमारे सीएम है हेमंत सोरेन जी ने, इन्होंने चार मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर कुछ अलग रखा है। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि धनबाद स्थित पाटलिपुत्र मेडिकल कॉलेज का नाम बदलकर क्या रखा गया है। पहले पाटलिपुत्र था लेकिन अब उसे उसका नाम बदलकर क्या रखा गया है। इसका राइट आंसर हो जाएगा निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज। अब थोड़ा निर्मल महतो के बारे में जान लीजिए। इन्होंने जेएमएम के अध्यक्ष जेएमएम इसके अध्यक्ष के पद पर रहे थे 1984 ईस्वी में। झारखंड आंदोलन में इन्होंने इनका अहम भूमिका था और 8 अगस्त 8 अगस्त 1987 ईस्वी को इनकी हत्या कर दी गई। इसके बाद हम लोग जान लेते हैं जो चेंज किया गया है नाम, आप लोग सुन लीजिएगा। हजारीबाग में जो है हजारी हजारीबाग मेडिकल कॉलेज का नाम बदल कर रख रखा गया है शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज। दुमका में जो है मेडिकल कॉलेज उसका नाम रखा गया फूलो झानो मेडिकल कॉलेज। धनबाद में जो रखा गया उसका नाम निर्मल महतो मेडिकल कॉलेज और पलामू में जो रखा गया उसका नाम रखा गया है मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज। इस तरह से चार नाम बदला गया है चार मेडिकल कॉलेज का। फिर हम आगे हम बात करते हैं, नेक्स्ट सवाल है कि झारखंड के सबसे घना जंगल सारंडा स्थित है कहाँ पर? इसका राइट आंसर वेस्ट सिंहभूम हो जाएगा। इसके बारे में आप लोगों को पता होगा कि 700 पहाड़ों की भूमि भी कहा जाता है। वेस्ट सिंहभूम में है सारंडा जंगल जिसका नाम है। इसके बाद यहाँ पर सबसे ज़्यादा जो वृक्ष है साल के वृक्ष है। ये सवाल भी पूछे गए हैं एग्जाम में, इसको स्किप मत कीजिएगा। फिर हम बात करते हैं लातेहार के बारे में। तो झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान जो है लातेहार में स्थित है। नेतरहाट भी जो है आपका लातेहार में ही स्थित है, सबसे ऊंचा जगह है, सबसे ठंडा जगह है। पाट क्षेत्र भी नेतरहाट के अंतर्गत ही आता है। फिर हम बात करते हैं हजारीबाग। तो हजारीबाग में आपको बताया था कि गर्म जलकुंड जो है सूर्यकुंड हजारीबाग में ही स्थित है, बड़ी जगह पर। इसके बाद कावा हो गया, टाइगर गर्म जलकुंड हो गया, हर हर जलकुंड हो गया, ये सब सारे जो है हजारीबाग में स्थित है। चतरा में अगर हम बात करते हैं तो तमासीन हो गया, तमासीन जलप्रपात। एसआई या स्पेशल ब्रांच में एक पूछा गया था लावा लोंग जलप्रपात है ना, तो ये भी चतरा में ही स्थित है। डुमेर सुमेर ये भी आपका चतरा में ही स्थित है। अच्छा, एक चीज़ और आप लोग याद रखिएगा कि forest forest survey of India, forest survey of India इनके अकॉर्डिंग जो है झारखंड का जो झारखंड में जो है प्रतिशत के अकॉर्डिंग जो सबसे ज़्यादा वन है वो लातेहार जिला में ही स्थित है।
फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा झारखंड में सबसे परसेंटेज के अकॉर्डिंग सबसे ज़्यादा जो वन है वो लातेहार जिला में सबसे ज़्यादा वन है, इसको आप याद रखिएगा। अगर हम न्यूनतम की बात करें परसेंटेज के अनुसार न्यूनतम प्रतिशत वाला जंगल वाला जिला कौन सा है, तो उसका आंसर हो जाएगा जामताड़ा। लातेहार में जो जंगल है परसेंटेज के अकॉर्डिंग हम बात करेंगे तो 56.08% हो जाएगा इसका। और जामताड़ा की बात करें तो 5.56% सबसे कम जो है प्रतिशत प्रतिशत के हिसाब से जंगल जो है जामताड़ा में है और सबसे ज़्यादा प्रतिशत के हिसाब से जंगल जो है लातेहार में है, वन है। आज के लिए इतना ही था, फिर हम नेक्स्ट तीसरा लेक्चर में डिस्कस करेंगे। अधिक जानकारी के लिए मेरे नंबर पर कांटेक्ट या फिर व्हाट्सअप कर सकते हैं। आ, हमारा जो है सोशल मीडिया से आप जुड़ सकते हैं, Facebook, Telegram, WhatsApp, Telegram, YouTube सारा जो है JSSC and JPSC solution के नाम से है। टेलीग्राम का telegram group का लिंक नीचे मैंने दिया हुआ हूँ, वहाँ से आप telegram group ज्वाइन कर सकते हैं। आज का पीडीएफ मैं वहीं पे दे दूँगा। इसके अलावा एग्जाम पोर्टल ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं, यहाँ से आप स्टडी मटेरियल वगैरह फ्री में पढ़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही था, धन्यवाद।